नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि seacure sr tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, seacure sr tablet को कैसे लेना चाहिए और seacure sr tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि seacure sr tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। seacure एसआर एक ब्रांड नेम है। seacure sr tablet के अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट प्रोजेस्टेरोन होता है। seacure sr tablet 200 mg, 300 mg व 400 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। seacure sr tablet एक सस्टेन्ड रिलीज टैबलेट है जो शरीर में धीरे धीरे घुलती है और सस्टेन्ड रिलीज दवाओं का असर लंबे समय तक रहता है। प्रोजेस्टेरोन एक फीमेल हार्मोन है जो महिलाओं के मासिक धर्म को नियमित करने में मदद करता है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन प्रेगनेंसी के दौरान भी बहुत ही जरूरी होता है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन महिलाओं के गर्भाशय को प्रेगनेंसी के लिए तैयार करता है। जिन महिलाओं को बच्चे पैदा नहीं हो रहे हैं, ऐसी महिलाओं को भी डॉक्टर seacure sr tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने पर महिलाओं को प्रेग्नेंट होने में परेशानी हो सकती है। महिलाओं के मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी बहुत ज्यादा होने पर मासिक धर्म का आना बंद भी हो सकता है और प्रेगनेंसी के दौरान प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने की वजह से महिलाओं में मिसकैरेज होने का जोखिम अधिक हो जाता है या बच्चा 9 महीने पूरे होने से पहले भी हो सकता है। seacure sr tablet का उपयोग महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए और महिलाओं के मासिक धर्म को नियमित करने के लिए और महिलाओं में हार्मोन असंतुलन होने पर seacure sr tablet का उपयोग किया जाता है। महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने पर सिरदर्द रहना, स्वभाव चिड़चिड़ा व उदास रहना, लगातार वजन बढ़ना, प्रेग्नेंट होने में परेशानी होना, मासिक धर्म अनियमित होना, नींद न आना, तनाव व चिंता रहना और त्वचा में सूखापन होना आदि लक्षण महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने की वजह से हो सकते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर महिलाओं में seacure sr tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट महिलाओं में seacure sr tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, चक्कर आना, नींद अधिक आना, शरीर में थकान होना, स्वभाव में बदलाव होना, आंखों में धुंधलापन होना, कब्ज होना, दस्त होना, पेट में दर्द होना, पेट में भारीपन होना, सीने में जलन होना, रात में पसीना अधिक आना, महिलाओं की वजाइना से डिस्चार्ज होना, वजाइना में सूखापन होना, हाथों व पैरों में सूजन होना और महिलाओं की ब्रेस्ट में दर्द होना आदि side effects Secure SR tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि सीक्योर एसआर टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। सीक्योर एसआर टैबलेट को खाना खाने से एक घंटे पहले या खाना खाने के एक घंटे बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र की ज्यादातर महिलाओं को डॉक्टर सीक्योर एसआर 200 mg से लेकर सीक्योर एसआर 300 mg tablet को दिन में एक बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। जरूरत पड़ने पर डॉक्टर कुछ महिलाओं को सीक्योर एसआर टैबलेट को दिन में दो बार सुबह व शाम को भी लेने की सलाह दे सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने तक ही सीक्योर एसआर टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं और प्रेग्नेंट महिलाओं में प्रेगनेंसी के तीन महीने पूरे होने के बाद सीक्योर एसआर टैबलेट को बंद करने की सलाह देते हैं। सीक्योर एसआर टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ महिलाओं में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको सीक्योर एसआर टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि सीक्योर एसआर टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर, डीप वेन थ्रोम्बोसिस होने पर, पल्मोनरी एम्बोलिज्म होने पर, स्तन कैंसर होने पर, वजाइनल ब्लीडिंग होने पर, लकवा लगने पर और दिल का दौरा पड़ने पर सीक्योर एसआर टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना सीक्योर एसआर टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर सीक्योर एसआर टैबलेट को लेने की सलाह तभी देते हैं जब सीक्योर एसआर टैबलेट का देना बहुत ही जरूरी हो। वैसे सीक्योर एसआर टैबलेट मां के दूध में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है, लेकिन अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि सीक्योर एसआर टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं। इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं को सीक्योर एसआर टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सीक्योर एसआर टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।